So hey guys, welcome back to the brand new video of RTM creator. So guys, आज की इस वीडियो में हम लोग कुछ इस तरह का live stream thumbnail बनाने वाले हैं जो कि दिखने में काफ़ी ओपी लुक दे रहा है। सो गाइस, अगर वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो चलते हैं बिना किसी देरी पर अपने वीडियो की तरफ।
सो गाइस, हम लोग अपने मोबाइल स्क्रीन पर आ गए हैं। तो अब आपको क्या करना है, यहाँ पर जो भी सिंपली आपका टेक्स्ट होगा वो टेक्स्ट लिख देना है। तो मैं यहाँ पर अपना टेक्स्ट लिख देता हूँ, जैसे मेरा टेक्स्ट है जोनाथन, तो यहाँ पर मैंने अपना टेक्स्ट लिख दिया है। एंड सिंपली इसको हम लोग कॉपी कर लेंगे, जो दूसरा टेक्स्ट है हम लोग वो भी लिख देंगे। Is live, live के लिए बना रहे हैं ना, तो is live भी लिख लेते हैं। Is live लिख के इसको कैपिटल कर देंगे, यहाँ पर नीचे रख देंगे। अब इसका क्या कर देंगे, इफेक्ट चेंज कर देंगे, सॉरी इफेक्ट बोल रहा हूँ, फॉन्ट चेंज कर देंगे हम लोग। फॉन्ट में जाके जो फॉन्ट में लगा रहा हूँ आपको इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। तो सिंपली मैंने इसको लगा दिया है और यहाँ पर इसको भी एक फॉन्ट दे देंगे हम लोग, कोई एकदम सिंपल प्रोफेशनल लुक वाला फॉन्ट दे देंगे। थोड़ा बोल्ड टाइप में रहे तो मैं इसको ये वाला फॉन्ट दे देता हूँ। Then हम लोग इसको क्या कर देंगे, ट्रांसपेरेंट कर देंगे और इसको हम लोग यहाँ से सेव इमेज पर क्लिक करके यहाँ पर अल्ट्रा करके इसको सेव कर देंगे।
सो गाइस, जैसा कि हम लोग आ गए अपने PS touch application में। आपको PS touch application open करने के बाद आपको यहाँ पर सिंपली प्लस के आइकन पर क्लिक करना है और यहाँ पर ब्लैंक डॉक्यूमेंट पर क्लिक करना है। आपका जो रेशियो है वो ले लेना है, तो मेरा 1920 1080 है, मैं ले लेता हूँ। फिर सिंपली आपको जो भी अपना स्क्रीनशॉट रहेगा वो यहाँ पर ले लेना। तो मेरा ये स्क्रीनशॉट है तो मैं इसको ले लेता हूँ। Then इसको राइट करके जो हम लोग इसको स्क्रीन पर सॉरी अपने जो कैनवास है उस पर एडजस्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर ट्रांसफर में क्लिक करके इसको ऊपर की तरफ इतना, एंड then इसको नीचे की तरफ कुछ इस तरह से लेने के बाद ये हो गया। तो थोड़ा ऊपर से तरफ है तो इसको और थोड़ा ऊपर खींच लेते हैं, then okay कर लेते हैं। ये हो गया हमारा। Then इसकी अपोसिटी को हम लोग बढ़ा देंगे ये कुछ इस तरह से। इसके बाद आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पर एफेक्ट एडजस्टमेंट में चले जाना है। यहाँ से ब्राइटनेस कॉन्ट्रास्ट में जाकर ब्राइटनेस कम कर देनी है, तो इतनी रख देनी है एंड कॉन्ट्रास्ट को फुल कर देना है, तो कुछ ऐसा हो जाएगा। Then इसके बाद हम लोग को टिंट पे जाना है, जो भी कलर आपका रहेगा। तो जैसे कि मैं यहाँ पर ऑरेंज कलर सेलेक्ट कर लेता हूँ, ऑरेंज, तो आपको भी ऑरेंज कलर दे देना है। Then उसके बाद ऑरेंज कलर देने के बाद आपको यहाँ पर एक शेप क्रिएट करना है। तो उससे पहले कुछ इस तरह से मैंने छोटा कर लिया और यहाँ से आपको शो पॉइंटर एनेबल करना है। यहाँ से आपको सर्कल सिलेक्शन टूल ले लेना है और कुछ इस तरह से यहाँ पर आपको एक शेप निकालना है। तो मैं इसको थोड़ा सा एडजस्ट कर लेता हूँ कुछ इस तरह से। Then इसको आपको क्या करना है, यहाँ पर सिलेक्ट इन्वर्स कर देना है। सिलेक्ट इन्वर्स करने के बाद आपको एक एम्प्टी लेयर क्रिएट करना है, यहाँ से फिल कर देना ऑरेंज कलर से। तो यहाँ पर मैं सिंपली ऑरेंज कलर से फिल कर देता हूँ।
तो यहाँ पर जाके ये वाला कलर लेके थोड़ा सा ऊपर, हाँ ये रहा ऑरेंज कलर। Then इसको फिल कर दें, then इसको हम लोग कर देंगे डीसेलेक्ट। अब उसके बाद हम लोग को क्या करना है, जो भी हमारा कैरेक्टर रहेगा वो ले लेना। तो मैं यहाँ पर कैरेक्टर ले लेता हूँ और फोटो लेयर में जाना है, then आपको यहाँ मिल जाएगा। तो जैसे कि मैंने कैरेक्टर ले लिया, अब इसको एडजस्ट कर देना है सिंपली आपको। तो मैं इसको एडजस्ट कर लेता हूँ, इसको थोड़ा सा छोटा कर दूंगा और then इसको, ओ सॉरी, then इसको एडजस्ट करने के बाद यहाँ पर कुछ इस तरीके से आपको रख देना है। Then यहाँ पर सिंपली ओके पर क्लिक करना है। रखने के बाद आपको क्या करना है, एक और एम्प्टी लेयर क्रिएट करना है और यहाँ पर जो भी हमारा कैरेक्टर रहेगा उसका सिलेक्ट पिक्सल कर देना है और एम्प्टी लेयर पे जाके क्रिएट करना है, स्ट्रोक हम लोग को क्रिएट कर देना है। स्ट्रोक पे कर देंगे, इसका विड्थ हम लोग को 7 to 12 के बीच में रखना है, तो मैं यहाँ पर 11 रख देता हूँ। Then इसके बाद इसको डिसलेक्ट करना है और स्ट्रोक पे जाके हम लोग को यहाँ से गॉसियन ब्लर दे देना है। गॉसियन ब्लर भी हमारा 10-12 के आसपास रहेगा, 12 या 13 तक भी रख सकते हो। तो मैं देख लेता हूँ, आप अपने अकॉर्डिंग रख लेना। जैसे मैं यहाँ पर 21 रख रहा हूँ। Then okay करके यहाँ पर वापस इसका सिलेक्ट पिक्सल कर देंगे हम लोग कैरेक्टर का, और ऊपर वाली लेयर पे आके हम लोग एक्सट्रैक्ट मार देंगे, then जैसे कि हमने एक्सट्रैक्ट, सॉरी यहाँ पर है, तो एक्सट्रैक्ट हमने मार दिया है, तो कुछ इस तरह से ग्लो आ जाएगा हमारे कैरेक्टर पे। Then इसको हम लोग यहाँ से डिसलेक्ट कर देंगे। तो इतना हो जाने के बाद अब आपको क्या करना है, यहाँ पर सिंपली वापस से ऊपर यहाँ से जाके आप जो भी हमारा अपना टेक्स्ट रहेगा वो टेक्स्ट ले लेना है। तो मैं यहाँ पर पिक्सल लैब में चले जाता हूँ, यहाँ से हमारा पिक्सल लैब में ये हमारा टेक्स्ट रहेगा। तो हमारा ये पिक्सल लैब आ चुका है। Then इसके बाद जो भी टेक्स्ट है हमारा, तो हम लोग वो टेक्स्ट ले लेते हैं। तो ये हमारा टेक्स्ट है, तो ये टेक्स्ट ले लिया हमने। Then इसको हम लोग लेयर फ्रॉम सिलेक्शन कर देंगे, दो अलग अलग लेयर में डाल देंगे। यहाँ से हम लोग स्क्वायर सिलेक्शन टूल ले लेते हैं और इसको यहाँ से कुछ इस तरह से हम लोग यहाँ से लेयर फ्रॉम सिलेक्शन मार देते हैं और नीचे वाली लेयर पे आके हम लोग इसको क्लियर कर देंगे ताकि दोनों अलग अलग हो जाए। Then इसको डिसलेक्ट करेंगे और यहाँ से ट्रांसफॉर्म करेंगे। पहले ऊपर वाले को एडजस्ट कर लेते हैं हम लोग। तो यहाँ से हम लोग इसको ट्रांसफॉर्म करेंगे, इसको थोड़ा सा इंक्रीज़ कर देंगे कुछ इस तरह से, इतनी साइज़ रख के। Then इसको इतना रखने के बाद हम लोग इसको नीचे की तरफ यहाँ पर रख देंगे कुछ इस तरह से। Then इसको ओके कर देंगे। उसके बाद जो लाइव वाला है उसको भी हम लोग एडजस्ट कर लेंगे। इसको फर्स्टली हम लोग थोड़ा छोटा कर देंगे, then कुछ यहाँ पर रख देंगे। इसको हम लोग इसको छोटा कर लेते हैं थोड़ा सा। अरे भाई यार ये प्रॉब्लम मेरे को बहुत, बहुत दे रहा है। तो यहाँ पर हम लोग वापस ट्रांसफॉर्म कर देते हैं और इसको पहले तो ये वाला ऑप्शन बंद करके इसको यहाँ पर रख देते हैं। Then इसको यहाँ पर पिक्सल्स में जाके यहाँ से इसको, अब इसको यहाँ से नीचे की तरफ खींच के खींच रहा है। Then इसको हम लोग कुछ इस तरह से फिट कर देते हैं। Then okay करने के बाद हम लोग को एक एम्प्टी लेयर पे चले जाना है। एम्प्टी लेयर पे जाने के बाद हम लोग को स्क्वायर सिलेक्शन टूल लेके यहाँ से एक स्क्वायर इसके ऊपर क्रिएट कर देना है और उसका कलर आप कोई भी रख सकते हो, डार्केस्ट कलर रहना चाहिए। तो यहाँ पर मैं ऑरेंज ही रख देता हूँ, ऑरेंज या फिर आप कुछ और भी रख सकते हो। Then इसको हम लोग कर देंगे डीसेलेक्ट और नीचे इसको लाइव के नीचे डाल देंगे तो कुछ ऐसा हो जाएगा। अब उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, ये जो इसका सेलेक्ट पिक्सल करेंगे हम लोग। सेलेक्ट पिक्सल करने के बाद ऊपर वाली लेयर पे जाएंगे, एम्प्टी लेयर लेंगे पहले। ऊपर वाली लेयर पे जाने के बाद हम लोग को ग्रेडियंट देना है, हल्का सा ऑरेंज देख सकते हैं आप, ये वाला ही ग्रेडियंट देना है, तो हल्का सा ऑरेंज। Then इसको ओके करने का, इसका हम लोग डीसेलेक्ट करेंगे और इसकी अपोसिटी को कम कर देंगे। तो कुछ इस तरह से हमारा टेक्स्ट इफेक्ट क्रिएट हो जाएगा। Then ये काफ़ी ओपी लुक दे रहा है। Then इसके बाद आपको क्या करना है, इस पर हम लोग को एक ऊपर एम्प्टी लेयर लेनी है और इसको यहाँ पर लाइंस क्रिएट करनी है। 2-3 लाइंस आपको क्रिएट कर देनी है। तो पहला लाइंस कुछ इस तरह से रहेगा और यहाँ पर ऐड पर क्लिक करके ऊपर जोनाथन के ऊपर भी एक लाइन क्रिएट कर देंगे, तो वो लाइन भी कुछ इस तरह से रहेगा। Then line create हो जाने के बाद हम लोग इनको फील दे देंगे ऑरेंज कलर से। Then ये हो जाएगा। तो डीसेलेक्ट करके इसका हम लोग एक डुप्लीकेट लेयर बना लेंगे। डुप्लीकेट बनाने के बाद इसको FX में जाके गॉसियन ब्लर दे देंगे, तो कुछ इस तरह से दिखेगा, कुछ इस तरह से दिखेगा। Then हम लोग इसकी थोड़ी सी अपोजिटी जो ब्लर है उसकी अपोजिटी कम कर देंगे। Then इतना हो जाने के बाद वापस एक एम्प्टी लेयर ले लेंगे और फिर से हम लोग स्क्वायर सिलेक्शन टूल को यहाँ पर कुछ इस तरह से थोड़ा सा बड़ा करके ऐसा बनाएंगे और नीचे प्लस पे क्लिक करके वापस एक नीचे की तरफ ऐसा ड्रॉ कर लेंगे और इसको भी हम लोग सेम कलर से फिल कर देंगे। तो हम लोग फिल स्ट्रोक में जाके फिल दे देंगे और इसको हम लोग क्या करेंगे ना, जो हमारा कैरेक्टर है उसके नीचे ले गए हैं, तो सिंपली हम लोग अपने कैरेक्टर को ऊपर की तरफ ले लेते हैं। जितने भी रहेंगे सब नीचे, कैरेक्टर सबसे ऊपर रहना चाहिए, तो हम लोग कर लेते हैं कैरेक्टर को ऊपर। तो हो गया है। तो ये होने के बाद हम लोग इसको भी डिसलेक्ट करेंगे, इसका डुप्लीकेट बनाएंगे। ये डुप्लीकेट तो बनाया है, ये वाला है, इसका डुप्लीकेट बनाएंगे और इसको भी हम लोग सिंपली गॉसियन ब्लर दे देंगे कुछ इस तरह से, तो ये भी हो जाएगा। Then हम लोग को क्या करना है, ये जो हमारा बैकग्राउंड है, जो स्क्रीनशॉट है, उसका हम लोग को लाइटनिंग इफेक्ट देना है। उसकी मतलब ब्राइटनेस, हाँ कुछ इस तरह से लाइटनिंग इफेक्ट है तो इस तरह से देना है इसको, और थोड़ा सा मतलब लाइट रहे तो ठीक रहेगा, तो ये ऐसा है। Then आपको वापस एक एम्प्टी लेयर क्रिएट करनी है इसके ऊपर। एम्प्टी लेयर क्रिएट करने के बाद आपको यहाँ पर ग्रेडियंट में चले जाना है, यहाँ से एक ग्रेडियंट ले लेना है, इसको सर्कल में रखना है। तो मैं यहाँ पर चले जाता हूँ, यहाँ से रेडियल ले लेता हूँ और इसको यहाँ से इन्वर्स करना है। तो इसको हम लोग को खाली बीच में रखना है, जोनाथन का जो मिडल वर्ड है उसके बीच में रखना है यहाँ पर कुछ इस तरीके से। और इसको थोड़ा सा इंक्रीज़ कर लेते हैं हम लोग, कुछ इस तरीके से इंक्रीज़ कर लेंगे।
Then इसको राइट कर देंगे, इसको गॉसियन ब्लर दे देंगे हम लोग, सॉरी ड्रॉप शेडो में दे दिया, गॉसियन ब्लर इसको दे देंगे। तो गॉसियन ब्लर पूरा दे देने। तो उसके बाद इसको 2-3 बार गॉसियन ब्लर देंगे ताकि ज़्यादा वो भी ना दिखे। तो गॉसियन ब्लर और एक बार दे देते हैं हम लोग। Then इतना हो जाने के बाद आपको क्या करना है वहाँ पर, इतना हो जाने के बाद आपको सिंपली इधर का तो प्रोसेस हो गया, इसको हम लोग को कर देंगे लीनियन डॉज कर देंगे। और एक बार इसका डुप्लीकेट लेयर बना के देखते कैसा हो जाएगा। तो ये ज़्यादा डार्क हो जाएगा, तो हम लोग इसको रहने देते हैं ऑरेंज टाइप में ही। Then इतना होने के बाद हम लोग को सिंपली जो ऊपर की लेयर्स है ना सबको मर्ज करनी है, टेक्स्ट और जो हम लोग ने ये बॉर्डर्स क्रिएट किए है, तो हम लोग को सिंपली सबको मर्ज डाउन कर देना है। तो हम लोग सिंपली यहाँ से मर्ज डाउन कर देते हैं, तो हमारा लगभग सब हो गया मर्ज डाउन। Then हम लोग इसका क्या करें, यहाँ पर सेलेक्ट जाकर ट्रांसफॉर्म में जाएंगे, ट्रांसफॉर्म में जाके ये टिंट कर देंगे इसको, थोड़ा सा ऐसा टिंट करेंगे ना तो काफ़ी ओपी लुक दिखने को मिल जाएगा। तो मैं आपको कर कुछ इस तरह से देख सकते हैं आप। तो then ये एक अच्छा लुक देखने को मिल गया। अब आपको क्या करना है, एक एम्प्टी लेयर ले लेना है सबसे ऊपर, इसे कैरेक्टर से भी ऊपर। अब आपको क्या करना है, यहाँ से जो हम लोग क्या ग्लो बोलते हैं ना वो देने का है अब आपको। तो यहाँ पर सिंपली आपको ऑरेंज कलर ले लेना है एक बार। तो मैं यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ ऑरेंज कलर और दे देना है आपको जहाँ जहाँ से ऐसा, देखिए मैं जहाँ जहाँ पे दे रहा हूँ, तो यहाँ यहाँ पे आपको भी दे देना है। आपको ज़्यादातर ऑरेंज और वाइट यूज़ करना है। तो टेक्स्ट पे भी दे देंगे थोड़ा बहुत, हैंड पे भी दे देंगे, तो काफ़ी अच्छा दिख रहा है। Then इसको हम लोग कर देंगे यहाँ से गॉसियन ब्लर, ज़्यादा नहीं करेंगे हम लोग को, हल्का सा करना है बस। गॉसियन ब्लर करने के बाद इसको हम लोग कर देंगे लीनियन डॉज। तो काफ़ी ऐसा लग रहा है कि जल रहा है, तो और थोड़ा सा गॉसियन ब्लर और दे देंगे ताकि हम रियलिस्टिक लुक आ जाए। Then ये हो जाने के बाद आपको क्या करना है, सिंपली आपको क्या करना था, जो हम लोगों ने बॉर्डर्स क्रिएट किया था, जो उसका ब्लर किया था ना, उसको हम लोग को लीनियन डॉज करना था। तो कोई नहीं, हम लोग ने काफ़ी अच्छा लुक तभी भी बना लिया है। तो गाइज़ अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और इसको थोड़ा मॉडिफाई कलर ग्रेडिंग कर सकते हो आप लाइटरूम में, तो कर देना। So thank you so much for watching this video guys, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.